Sewa Research Foundation में आप लोगों का स्वागत है। आज हम एक डिमांड आ रहा था, बार बार पूछ रहे थे कि जो शुगर है, जो डायबिटीज़ है, उसके केसेस को कुछ ऐसा मेडिसिन बताया जाए जिसमें तुरंत कंट्रोल हो। देखिए, डायबिटीज़ को आपको पहले ये कोई आम बीमारी है नहीं, ठीक है ना, आप दावा कर सकते हैं कि मैं इसको क्योर कर दूंगा, मैं इसको ठीक कर दूंगा, लेकिन इसके कुछ और भी पहलू होते हैं। अगर आप डायबिटीज़ देखें तो ये एक दो पहलुओं के बिना पर है। आप उसको इनिशियली अगर आप टारगेट करेंगे तो उससे आपका कम नहीं होता है। आपको सबसे पहले उसके काउजेस पे जाना है, ठीक है। आप पहले आप इनिशियली आपको डायबिटीज़ है या फिर आपको या ऐसा है कि आपको देखें अगर तो आपको टाइप टू या फिर टाइप वन इस तरह के डायबिटीज़ है। हमारे पास कितने लोगों का क्यूर हुआ है, कितने लोग रिवर्स भी कर चुके हैं, बहुत दिनों से उनकी दवाइयाँ भी बंद हैं, लेकिन रिवर्स में जा सकते हैं। तो अब उसके लिए मेडिसिनों का सिलेक्शन कोई आम नहीं है। आप समझ लीजिए कि अगर आपकी उम्र चौबीस साल, पच्चीस साल, तीस साल और आप फैटी लीवर वन या फैटी लीवर टू या फिर कोई भी ऐसी बीमारी से में मुब्तला हैं, आपको उससे आपका लड़ रहा है, तो आपके जब फैटी लीवर होंगे, ठीक है, तो इनको चाहिए, आप फिर फैटी लीवर है आपको ऑलरेडी, फिर आप दबा के खा रहे हैं, तो इनको चाहिए पचाने के लिए insulin, तो वो तो पेनक्रिया तो एक्टिव रहेगी ही आपकी, तो फिर आपका वक्त ऐसा आएगा कि चालीस जैसे ही पार कीजिएगा आपको डायबिटीज़ हो जाएगा। तो ये भी एक कारण हो सकता है। दूसरे कारणों की तरफ देखें कि हिंदुस्तान में कुछ ऐसे भी अगर आप देखें कि कुछ लोगों का सप्रेशन बहुत हुआ हो, चाहे वो इमोशनली सप्रेशन हो या डिप्रेशन में हो या फिर स्ट्रेस में रहते हो, तो स्ट्रेस में रहने का, फिर उसके रहने का डिस्टर्ब, खाने का डिस्टर्ब, फिर उसके कोई ये नहीं, उसमें भी आपको डायबिटीज़ हो सकता है। तीसरे कारण है आपका सप्रेशन, आपको टाइफाइड का सप्रेशन हुआ, आपको कुछ दिन से टाइफाइड है, जहाँ पे आपका S G O T, S G P T बढ़ा हुआ है, आपको आप ध्यान ही नहीं दिए, उसके दबा के गैस, आपको गैस फील रहा है, आपको गैस का टेबलेट आप एंटासिड ले रहे हैं, नहीं होगा तो आप डी एस आर के तरफ चले गए, तो आप ऐसे दबा के खा रहे हैं, फिर पाचन हो रहा है, तो उसमें एक जब वो एक वहाँ पे उसके दबाव पड़ती है तो फिर आपके insulin, आपके पेनक्रियाज को एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है, तो एक वक्त ऐसा आता है कि आपको डायबिटीज़ हो गया, क्योंकि आपको insulin रेजिस्टेंट होने लगा है। आपको जो आप खा रहे हैं वो सही से गल नहीं रहा, गल नहीं रहा है, तो फिर insulin रेजिस्टेंट की तरफ आपके केसेस जा रहे हैं।
केसेस कुछ ऐसे होते हैं। कुछ और ले लें अगर आपको समझ लें, जैसे टाइप वन में देख लें तो कुछ इन्फेक्शन हो सकता है या एंडोक्राइन डिसऑर्डर हो सकता है। अब कुछ कुछ इन्फेक्शन ऐसे हमने बहुत सारे ऐसे केस हैं जो रिवर्स हुए हैं टाइप वन के। कोई एग्जांपल अब मैं प्रूफ के साथ आपको जिस दिन उनका रिपोर्ट आ जाएगा, कुछ तीन चार महीना का मतलब H B A one C जब आ जाएगा तो फिर मैं आपको वीडियोस पे मैं काम करूँगा। तो कहने का मतलब है कि कुछ कुछ चीज़ें ऐसी है कि आपको उसके बैक में काम करना है। आप डायरेक्ट अगर बोलिएगा कि हम शुगर को रिवर्स करेंगे, हम इसको रिवर्स करेंगे, तो उसके लिए आपको उसका बैक जाना पड़ेगा। उसके जो बैक चैनल में उसके जो बैक हिस्ट्री है उनको सबसे पहले आपको काम करना पड़ेगा। आप किसी का इमोशन को सप्रेशन है, उसको रात में नींद नहीं आता, फिर एंग्जाइटी, फिर खाने का ठीक नहीं है, तो उस सप्रेशन में भी आपको काम करेगा। तो हम लोग सबसे पहले कोशिश ये करें कि आप जब भी करें उसका एच बी ए वन सी करें, ठीक है, उसमें देखें। अब बहुत लोगों को बहुत साल से, दस साल से, पंद्रह साल से उसको तो टेबलेट आप छुड़ा नहीं सकते हैं, ना छुड़ाना चाहिए आपका टेबलेट। अब छुड़ा के उसके ऊपर आप जुल्म कर देंगे, इसलिए टेबलेट उनका नहीं छुड़ा सकते आप। तो आप कोशिश करें कि एज ए सप्लीमेंट जो आने वाले कॉम्प्लिकेशन है, चाहे वो उसको नेफ्रोपैथी हो, ठीक है, या रेटिनोपैथी हो, या फिर कुछ इस तरह के जो कॉम्प्लिकेशन उसके होते हैं, तो उस कॉम्प्लिकेशन पर आप काम करना शुरू करें। तो फिर आहिस्ते आहिस्ते उस चीज़ों में जब रिफर्स होना, जो उसमें जब रिफॉर्म होना शुरू होगा तो फिर वो एक काम करेंगे। तो एग्जैक्ट homeopathy में अगर कोई मेडिसिन आप दें, टेम्पररी तो कम हो जाएगा उसका शुगर लेवल, ठीक है, लेकिन फिर बाद में वो रिवर्स हो जाए। तो कुछ आपको ऐसे काम करना है डाइट के साथ कि उसके वो मेंटेनेंस रहे, ठीक है। तो अब कुछ कुछ केसेस ऐसे हैं कि आपको जैसे उनको बढ़ा हुआ है तो आपके पास मेडिसिन phloridizin बनती है, आप सिक्स पोटेंसी के तौर पर, अब बहुत ज़्यादा हाई है, आपको चार सौ है, पाँच सौ है, छः सौ है, तो phloridizin मेडिसिन है, आप उसको एक एक बूंद एक एक उसको जबान में आप दें, थ्री एक्स में दे सकते हैं आप, सिक्स पोटेंसी में दे सकते हैं। ये दोनों की प्रूविंग है, इसका चर्चा आपको क्लार्क के मेट्रिया मेडिका में मिल जाएगा, जहाँ पे एस एल जी आपका एस एल जी वन में भी वह काम करती है। दूसरी मेडिसिनें हैं जो तेजीली आप जैसे आप कोई जेंट्स का है तो जेंट्स में अगर मान लिए आप देखिएगा कि केसेस कुछ अगर उसके लीवर से रिलेटेड है तो आपको मेडिसिन आर्निका प्रिस्क्राइब करना चाहिए, है ना, आपको लाइकोपोडियम देना चाहिए, मगर शर्त है कि उसके सिम्टम मिले, ये नहीं कि आप किसी को आर्निका आप सबको यूज कर सकते हैं, ठीक है। आप उसमें लीवर में इंजरी है तो आप उस इंजरी को ये करने के लिए आप ऐसे मेडिसिनों को दे सकते हैं आप।
जो फैक्ट है, मेडिसिन है कम से कम आपको एक महीना लेगी उसके रिवर्स के स्टार्टिंग शुरू करने का। ये नहीं कि बंदा पचास गुटखा खाता है, ठीक है, उसको डायबिटीज़ है, वो मानता ही नहीं है, बीड़ी पीता है उसको मानता ही नहीं है, तो फिर ऐसे लोगों को आप मेडिसिन ना दें तो अच्छा है। उनको एलोपैथी के मेडिसिन के तरफ दें, उसको रिफ़र करें, वो एलोपैथी उनको अच्छा ट्रीट करेगी। आप ऐसे केसेस को मत लें, क्योंकि हम लोगों का मेडिसिन जो है आपको हम लोग देते हैं कि वो टंग पे जब देते हैं तो वहाँ पे टेस्ट बड होता है और उसी के थ्रू हम उसका मेडिसिन जाता है। ऐसा नहीं है कि हम लोग ऐसा नहीं है, अगर होता homeopathy में तो इस चीज़ का चर्चा मिलता कि दो बोतल या फिर एक एक ढक्कन एक गिलास पानी में मिला के पी जाइए, ठीक है। पी जाने का तो इसमें है नहीं, इसमें ज़्यादातर है कि टंग पे डालने का है, ठीक है। आप किसी भी चर्चा में किसी भी बुक में देखें तो यही चर्चाएं आपको मिलेगी। तो कोशिश आप ये करें कि ऐसे लोगों को जो है इसके रिवर्स में आप इसके जो बैक चैनल में हो रहा है उन पे काम करें। उन पे काम करने का स्ट्रेस है तो स्ट्रेस में दो तीन मेडिसिन आप देखें। सबसे पहला Acid phos बहुत स्ट्रेस की सबसे बड़ी दवा है जेंट्स के लिए, ठीक है, और उनके कॉम्प्लिकेशन से भी उनको बचाएगा, ठीक है। महिलाओं में है आपके पास Natrum Mur है, आपके पास इग्नेशिया है, आपके पास स्टेफगरिया है, आपके पास औरम मैट है, ठीक है। और औरम मैट ऐसी मेडिसिन है कि उसके सारे कॉम्प्लिकेशन को रेक्टिफाई करने की सलाहियत रखता है। अब आपके पास अब शुगर लेवल पे आपको कम करना है तो आपको सिर्फ एक ही मेडिसिन मदद कर सकती है, वो है phloridizin. बस शर्त यह है कि उसको 400, 300, 500 ऐसे आपको शुगर हो। अब एक एक बूंद एक एक बूंद आप उसको दीजिएगा, एकदम वो कम होते चले जाएगा। लेकिन फिर छोड़िएगा तो फिर वो रिवर्स आ जाएगा। तो उसको रिवर्स ना आया उसके लिए आप मेडिसिन जो Anti-paralytic medicine है, जैसे कॉस्टिकम है, ये पैरालिसिस की मेडिसिन है, कालीफोस ये पैरालिसिस की मेडिसिन है, ठीक है, प्लम्बम मेट ये इसके पैरालिसिस के मेडिसिनें हैं। तो आप इन मेडिसिनों को उसको जारी रखें। अब अब स्ट्रेस और कॉन्स्टिट्यूशन के तौर पर आप अगर डेली मेडिसिन दे सकते हैं तो एलेक्सोन बहुत बड़ी मेडिसिन है, कई कंपनियां बनाती हैं हिंदुस्तान में। आप उनके थर्टी पोटेंसी में आप उसको दो टाइम दें, दो टाइम तीन टाइम दें, मगर एक Constitutional Remedy आप रखें उसका, या फिर स्ट्रेस का है तो आप स्ट्रेस का एक मेडिसिन उनको दें, ठीक है। तो आप दो तीन मेडिसिन एट ए टाइम देते हैं। अब मदर टिंचर की जो बात करें तो हम मदर टिंचर तो नहीं देते हैं, लेकिन कभी-कभी जिमनेमा सिल्वेस्ट्रा हम कभी देते हैं, मगर बाज़ केसेस में 90 परसेंट केसेस में हम नहीं देते हैं। आपको उसके बैक पे काम कीजिएगा। अब टाइप टू का हो गया तो देखिए टाइप टू में insulin आप उनका बिल्कुल बंद ना करें। उनके केसेस को आप देखें, क्या कोई इंडोक्राइन डिसऑर्डर है या कोई ऑटो इम्यून है, तो ऑटो इम्यून पे आप काम करें उसका। उसमें कोशिश ये करें कि ऑटो इम्यून है तो आप नोसोड का यूज कीजिए। अब नोसोड क्या यूज करें, क्योंकि उसमें सिफिलिस केसेस है, वो आप अगर उसको रखें, केस को अगर रखें तो वो सिफिलिस में जाएगा वो, तो सिफिलिस में आप मेडिसिनें देखें, एंटीसिफिलिटिक मेडिसिन आप दें। आप उनको जो है ना, जो जो उसके ऑब्स्ट्रक्शन अगर आ रहे हैं, कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है वो दूर नहीं हो रहा है, तो आप उसके लिए बड़ी तादाद में आपको तो क्या कहें, बड़ी तादाद में क्या आप उसको एक दो मेडिसिनें देख सकते हैं। अब कुछ कुछ ऐसे होते हैं कि हमने देखे हैं ऐसे ऐसे केसेस जिसको मतलब सिफिलिस के केसेस था या गोनोरिया वगैरह के केसेस था, तो जिसको पेशाब में हमेशा करता, तो फिर क्रिस्टीनम दें आप, ऐसे केसेस में लाइकोपोडियम दें, Natrum Mur दें। तो मेडिसिनें काम बहुत तेज़ी से करेगी, लेकिन शर्त यह कि उसको एक महीना टाइम चाहिए। ये नहीं कि आप इंसुलिनम दे दें और यूरेनियम नाइट्रिकम थ्री एक्स में दें। ये मेडिसिन है टेम्प्रोरी तो काम करती है, लेकिन उसको रिवर्स भी आपको ले जाना है। जब रिवर्स ले जाना है तो आप जैसे ही उसके इंडोक्राइन पे आप काम कीजिएगा टाइप वन में, या फिर कोई बहुत हाई लेवल का इन्फेक्शन है, ठीक है, तो इसमें जब काम कीजिएगा तो फिर आहिस्ते आहिस्ते वो रिवर्स की तरफ जाएगी। लेकिन महिलाओं में दो मेडिसिन आप हमेशा याद रखें, क्योंकि इनमें सप्रेशन होते हैं। कोई भी कैटेगरी हो, कोई भी कास्ट हो, कोई भी तबका हो, कोई भी इसमें हो, आप उसमें कभी ये करें कि ये खुश हैं, ये अच्छी फैमिली के हैं, ये अच्छे कैटेगरी के हैं, तो इसमें सप्रेशन नहीं हुआ है। सप्रेशन सब में है, सप्रेशन सब में होता है। आप इग्नेशिया, Natrum Mur, स्टेफगरिया, इन तीन मेडिसिन और ऑरममेट, इन मेडिसिनों को इंटरकरेंट रेमेडी के तौर पे देखें। जेंट्स में आपको देखना है, Acid phos को देखें आप, आप ऑरममेट को देखें। ऐसे कैसे कि जो नॉर्मल मेडिसिन है ये सब में चलती है, ठीक है, ये सब में चलती है, नॉर्मल है, ये सब में चलती है, लेकिन आपको कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन देना पड़ेगा ताकि केस आपका रिवर्स के तरफ जाए। अगर मान लिया किसी को इनिशियली हुआ है दो महीना तीन महीना हो रहा है या एक साल हो रहा है, तो इनके केसेस पाँच से छः महीने में रिवर्स के तरफ बिल्कुल चले जाते हैं, इसमें कोई ये नहीं आता है। अब कुछ कुछ केसेस हैं ऐसे कि जहाँ पे अब मान लिया कहीं पे मेडिसिन आपको लग रहा है कि बीस दिन दिया पच्चीस दिन है, शुगर लेवल डाउन नहीं हो रहा है, ठीक है, तो आपको समझना चाहिए कि नहीं कुछ ना कुछ हमसे मिस हो रहा है। जेंट्स में है आपको दिख रहा है कि नहीं ये बंदा लाइकोपोडियम से रिलेटेड है लेकिन काम नहीं कर रहा है मेडिसिन, आप थायरोडिनम का यूज कीजिए। हो सके उसके इंस्ट्रक्शन थायरोडिनम उड़ा दे, क्योंकि थायरोडिनम को प्रूविंग बहुत ही केसेस में किया गया है, चाहे वो एंडोक्राइन की वजह से ऑटो इम्यून डिजीज़ में एज ए इंटरकरेंट रेमेडी बहुत अच्छी काम करती है। हमने बहुत सारे केसेस हमने किए हैं उसके, जहाँ उसकी सिम्टम लाइकोपोडियम से मिलती है, जहाँ उनकी सिम्टम साइलेसिया से मिलती है। तो आप जब दे दीजिए इंटरमीडिएट तो फिर वह साइलेसिया या लाइकोपोडियम जिसकी भी वो मरीज होंगी या होगा तो उनकी मेडिसिनें काम करना स्टार्ट कर देगी। तो कुछ कुछ ऑब्स्ट्रक्शन आपको देखना पड़ेगा। अब कहीं पे काम नहीं कर रहा है, कुछ भी मान लिया उसको कोई भी वैक्सीन वगैरह लिया है, आप बीच में वैक्सीनम का यूज करें, आप थुजा को दें, ये सब बड़ी मेडिसिन है। जब इसको दीजिएगा तो इनके ऑब्स्ट्रक्शन है। मान लिया कोई थूजा का पेशेंट है, उसका कॉन्स्टिट्यूशन थूजा है, कुछ उसके रुकावट आ रहा है, आप सही मेडिसिन दे रहे हैं, काम नहीं कर रही है, उनके ऑब्स्ट्रक्शन को अगर दूर करेगी तो फिर सबीना है। ये सारे मैं अपनी बातें नहीं कर रहा हूँ, ये सारी बातें किताबों में अवेलेबल है। मेटेरिया मेडिका आप पढ़िएगा, सारी चीज़ें हैं और उसी बेस को हमने देखा, पढ़ा और किया। उस दिन मैंने आपको नक्स भूमिका के बारे में बताया था, इससे अगले वीडियो में उसमें सारा है। फीवर का सिम्टम है, बल्क ऑफ सिम्टम है, उसके लिए ग्रेटेस्ट यूज़ किया है। आपने देखा नहीं होगा ध्यान से या फिर उसमें पढ़ा नहीं होगा, आपकी नज़र से गुजरा नहीं होगा, वो अलग सी बात है, लेकिन यही हकीकत है। आप अच्छा से देखिएगा मेटेरिया मेडिका को तो फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगी हम लोगों के वीडियो देखने की या फिर कोई ऐसा। मैं तो आपको सिर्फ जो आप लोग जो मोबाइल में इधर उधर देखते हैं तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि जो फैक्ट है मेडिसिन का वो आपके सामने मैं रखूँ, ताकि फिर आप के प्रैक्टिस में अच्छा निखार आ सके। तो ये था शुगर से रिलेटेड। आप मेडिसिन शुगर से रिलेटेड है तो आप एलेक्सोन, phloridizin, ये सब मेडिसिन आप दे सकते हैं, ठीक है। इनके लिए कोई सिम्टम और आधार की ज़रूरत नहीं होती है, कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है एलेक्सोन और phloridizin. दूसरा एक हो गया आपको स्ट्रेस वगैरह है या फिर कोई भी उसको है तो आप Acid phos जेंट्स में और महिलाओं में Natrum Mur, ये दो मेडि ये चार मेडिसिन हैं। आप इन्हीं पर अगर काम करें, कोशिश करें तो उनके ऑब्स्ट्रक्शन इसी मेडिसिन से जाएगी और शुगर लेवल भी कम होना स्टार्ट हो जाएगा। और पैरालिटिक मेडिसिन का, अब Anti-paralytic medicine का यूज करें। तो ये था आज शुगर से रिलेटेड और उसकी कुछ दवाइयाँ। Thank you, धन्यवाद।